च्छे सबसे उंचे दर्जे के अपराद बताए बुद्ध के समय में बुद्धन है उन च्छे अपरादों की जो सजा है वो बहुत बहेंकर है जो मनुस्य अपने पूरे जीवन में जेलता है उसको अवीची नरख भी बोलते हैं अवीची का मतलब है बहुत गहरा तुख बहुत गहरी वेदनाएं जो सरीर से निकलती नहीं है और काफी दिनों तक वो चलती हैं कैई के जन्मों तक भी चलती हैं और बड़ी तीब होती है ठीक ऐसे जैसे पेट में दर्द होता है तो वो तीब्रता की वेदराय होती है अगर वो ऐसा हो जाए पढ़ जाए या किसी को सर में दर्द होना सुरू हो जाए और वो रुके ही नहा तो इसको अवीची नरक वाली अवस्था बोलते हैं यह छे जो कारण हैं या छे जो डंड हैं किसनी मिलते हैं कि अगर आप अपने माता की हत्या कर दें या अपने पिता की हत्या कर दें तो आपको अबिची नरक में जाना पड़ेगा या आप अपने किसी जो धम हैं, अरत हैं, गुरू हैं उनकी हत्या कर दें या बुद्ध घात कर दें, यानि किसी बुद्ध को मारें या बुद्ध पर कोई हमला करें चार प्रकार से ये माता, पिता, अरत और बुद्ध हुए और दो प्रिकार से इसमें आता है कि आप या तो संग में भेद कर दें संग भेद का मतलब है जो भगवान भिक्तु का जो संग है वो या जो अच्छे लोगों का संग है उसको तोड़ फूर कर दें उसमें मतभेद पैसा कर दें उसको अलग लग कर दें उसको जातियों में तोड़ दें, उसको वर्ग में तोड़ दें, उसको काश्ट में तोड़ दें, उसको धरम में तोड़ दें, उसको मुच नीच में तोड़ दें, उसको गरीब अमीर में तोड़ दें और उस जहर को फैलाते रहें तो अगर आप किसी अच्छे संग भेद में करते हैं, संगों को तोडते हैं, लोगों के संभों को तोडते हैं, तो उसका अवीची नरक में स्थान होता है, आपको अभी बहले ही ना लगे, मगर वो आपकी पीणियों तक आपके साथ रहेगा और जो छटा होता है अगर मिथा अचारियों पर जो आचारे ऐसे होते हैं जो जूटे होते हैं उन पर अगर आप यकीन करें यानि के कोई व्यक्ति जो आपको ऐसी जानकाई दे रहा है जो जूटी है जो मिथ्या की है जो पाप वाली है अगर वो आपको हत्या जूट बोलना लूट पाट जगड़ा शराब अफिंग चरस गांजा या सुलफा या किसी का पैसा लेना मारना या फ्री का खाना फ्री का ज्ञान देने वाला है और उस पे आप यकीन करते हैं तो वो भी आपको अवीची नरक में लेके जाता है ये छे प्रकार के उच्छ जो इस्थान वाले दोस होते हैं इनको करने से आदमी अवीची नरक में जाता है जहां सबसे ज़्यादा तीब्रता का दुख उसे शचांय तो द्वा सुख उसे लिए थिए गच्चा में, धांधं शरनं गच्चा में, संधं शरनं गच्चा में,